तो हेलो गाईज आज हम स्टार्ट कर रहे हैं क्लास टेंथ की केमिस्ट्री का चैप्टर नमबर फर्स्ट जिसे हम कहते हैं क्यामिकल रियक्शन एड़ एक्वेजिन्स ठीक है तो स्टार्ट करते हैं हम फर्स्ट चैप्टर नमबर फर्स्ट एक्वेजिन्स तो इसमें हमारी जो बात शुरू होती है कैमिकल रियक्शन से तो बच्चो बेसिकली कैमिकल रियक्शन का मतलब होता है जब भी भी दो एलिमेंट फिर दो आप कह लिजिए कंपाउंड दो एलिमेंट कह लिजिए ठीक है जब भी दो एलिमेंट साथ में मिलके एक कंपाउंड बनाते हैं उस प्रोसेस को हम कैमिकल रियक्शन कहते हैं सपोज सी प्लस ओटू गिवस सी ओटू क्या सी प्लस ओटू गिवस सी ओटू सी मींज कारबन ओटू मीन ओटू मींज ओक्सिजन औêuटू मींज कारबन डे ओग्साइड तो बच्चों बेसिनकली यह जो यहां पर दिख रहा है आपको दोटू एरो से पहले वाला इसे हम रियक्टेंट कहते हैं इसे हम रियक्टेंट कहते हैं ठीक है और यह हमारा एरो के इस साइड वाला है यह इसे हम प्रोडक्ट कहते हैं इस चीज को तो बच्चों हमने क्या सीखा हमने सीखा कि जो एरो से पहले वाला है यानि दो एलिमेंट रियक्ट कर रहे हैं जो एलिमेंट रियक्ट कर रहे हैं उसको हम रियक्टेंट कहते हैं और जो उन दोनों के रियक्शन से बना है उस एलिमेंट को हम प्रोडक्ट कहते हैं तो यह तोगी बिल्कुल बेसिक जानकारी chemical reaction के बारे में और यह जो हमने यह representation लिखी है इस reaction को दिखाने के लिए जो हमने representation लिखी है इसको हम equation क्याते है chemical equation क्याते है ठीक है समझ आया जब भी दो compound oh sorry जब भी दो element मिलके एक compound बनाएं यह दो element carbon is element and oxygen is element जब भी दो element मिलके compound बनाएं compound को मनदद यह दो सी ओटू किसी भी दो element से मिलके बनावा substance उसे हम compound कहते हैं जब भी दो element मिलके compound बनाएं उसे हम reaction कहते हैं और उसकी जो हमने symbolic representation यह बना रखी है इसे हम chemical equation कहते हैं तो यह बिल्कुल basic साब को होगे chemical equation क्या होती है simple ठीक है बच्चों देखिए बोर्ड में क्या है कि हमारा बोर्ड में कभी कभी definition पूछ लिए आती है एक number में आ जाती है chemical reaction की definition तो मैं आपको वही सिखा रहा हूं chemical reaction की आप paper में कैसे लिखेंगे तो paper में क्यमिकल reaction वह interaction है किनी भी दो element के बीच में जिसमें वह नया product किनी भी दो reaction की बीच में ऐसा interaction है कि वह product form करें with new properties के साथ नहीं नहीं properties के साथ product form करें तो इसी process को हम chemical reaction करें ठीक है तो हमने क्या सीखा हमने सीखा कि chemical reaction किसे कहते है किनी भी दो element के बीच के interaction से बना हुआ product with new properties नहीं properties के साथ बना हुआ product को हम chemical reaction कहते हैं तो यह हो गया हमारा chemical reaction की definition जो की एक number में आ सकती है तो यह हम पढ़ रहे है chemical equation chemical equation की definition अगर हम देखें तो यह हमारा board में एक number में आ जाता है जैसे मैंने आपसे कहा तो इसकी definition है the method of representing a chemical reaction with the help of symbols and formula of the substance known as chemical equation यानि किसी भी chemical reaction को element के formula ले या फिर सिंबल से represent करने के तरीके को हम chemical equation कहते हैं example लेते हैं oh sorry oh जैसे कि अगर मैं आपका example थोड़ा आसान सा आपके लिए लेता हूं मैं तो मैं आपके लिए लेता हूं चलो तो CO2 को example लेते हैं C plus O2 gives CO2 जैसे कि हमने पिछले इसमें भी example लेता था कि आपको याद रहे तो देखें carbon हमें ऐसा नहीं लिख सकते कि carbon when carbon is added to oxygen then it gives carbon dioxide हम यह नहीं लिख सकते हैं ऐसा में बहुत बड़ा होगा तो हमें उस reaction को sort में लिखने के लिए हमने उसके symbol carbon का symbol C use करा oxygen का symbol O2 use करा carbon dioxide का symbol CO2 use करा जिससे हमारे chemical reaction क्या हुई लिखने में आसान होगी तो इस लिखने के तरीके को हम chemical equation कहते हैं तो यह chemical equation क्या कह रही है कि carbon plus oxygen gives you हम इसे कैसे पढ़ेंगे carbon plus oxygen gives you see what तो हमारा chemical equation हो गया है तो आज के लिए इतना ही तो अब मैं इसका second part आपके लिए लाऊंगा जिसमें हम balancing of chemical reaction देखेंगे जो कि बहुत ही ज्यादा important topic है यह paper में आता ही आता है यह समझ लीजिए फिर हम देखते हैं तब तक के लिए Thank you